हेलो दोस्तों मेरी यूट्यूब चैनल एसके सी टेक्निकल में आप सभी कर स्वागत है और आज मैं फिर से एक नए वीडियो लेकर रहा हूं है तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यदि आप मेरे चैनल पर ने हों तो सबसे पहले मैरे चैनल को सब्सक्राइब करें साथ हीं सांथ यंय अग्ये अजिएर करते उस्यादार रैपूर से इसमें 36 परिच्छा मंदा रायपुर के द्वारा साहे गेड तीन एवं डाटर इंट्री आपरेटर के पदों पर स्युक्त भरती परिच्छा 2021 एवं छेत्र रक्षक भरती परिच्छा 2021 हेतु आवेदन पत्र आउनलाइन आमंत्रित हेतु विभागी नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है जिसमें अभ्यारती आउनलीन आवेदन वेबसाइक परिच्छा मंदल रायपुरुट के वेबसाइट में जाकर दिनांक 10-11-2021 दिन बुधवार से आवेदन फार्मा भर्ना प्रारामभा कर सकते हैं और जो की जिसका अंतिम्तिति है दो बारा दोजार इक्य जिसमें आप त्रोटी सुधार कर सकते हो तीन से पांच दिसंबर तक यह 3-12-2021 से पांच दिसंबर यह 5-12-2021 तक आप अपने आवेदन में त्रोटी को सुधार सकते हों इसके पस्चाथ वेबसाइट पर प्रवेश्पत्र जारी करने का जो संभावित ती थी है वह है 10-12-2021 दिन सुक्रवार एवं संभावित परिच्छ ती थी है 19-12-2021 दिन रभीवार और परिच्छा का समय है तो परिच्छा का समय अलग-अलग निधार किया गया है जैसे साय है ग्रट 3 एवं डाटा एंट्री ऑपरेटर पधेतु पुर्वान 9 बजे से 12-15 बजे तक उसी प्रकास से 6 रख चक पधेतु जो समय निधारी था है वह है अफ्रान 2 बजे से 5-15 बजे तक आगे देखा जाए तो परिच्छा केंदर प्रदेश के 16 जीला मुख खैलों में होगा तो जब आप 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 पर आपको 16 जीलों का नाम होगा जहां पर आप अपनी सुईधा नुसार अपना जीला सेलेक्ट कर सकते हैं और वहां पर आप परिच्छा दे सकते हैं आगे आगे आप देख सकते हैं कि online आविदन के साथ अभ्यारति कि जाती जनमतिती अस्तानी निवासी आदिस अमंदी प्रमारपत्र नहीं लिए जा रहा हैं अभी आपको इसमें किसी भी प्रकार का कोई प्रमार पत्र अप्रोड नहीं करना है आपको इसमें जानकारी वस फिलप करना है और फार्म आउनलाइन माध्यम से भरा जाना है तो आप परिक्षा मंडल के वेबसाइट में जाकर फार्म फिलप कर सकते हैं और इस परिक्षा मे सकते हैं इससे संबंधित जो भी डीटेल है वह आप कि संबंधित website में जाकर देख सकते हैं और जानकारी ले सकते हैं तो आज के वीडियो में बस इतना ही आगे फिर मिलेंगे इक नए वीडियो के साथ एक नए शूच के साथ तब तक लिए जै भाराज जै सत्रों क्यों और अभी भी आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन बटन को प्रेस कर दे